कलयुग का सबसे बुरा समय शुरू होगा, दाने दाने को मोहताज हो जाओगे। 9, 10, 11 जनवरी 2023 धनु राशि वाले जातक बेहद खास रहने वाले हैं। सोचा भी नहीं था ऐसा दिन देखना पड़ेगा। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanu Ki Duniya में। धनु राशि वाले जातकों के लिए 9, 10 और 11 जनवरी का दिन बेहद खास है। बहुत सारे परिवर्तन, बहुत सारे बदलाव देखने को आपको इन तीन दिनों में मिलने वाले हैं। ग्रह नक्षत्रों की क्या चाल रहेगी, क्या परिवर्तन होंगे, इसका असर आपको क्या देखने को मिलेगा, इन सारी बातों के बारे में चर्चा करेंगे हम लोग, जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, भाई बंधुओं से, मित्रों से, माताओं से, बहनों से हाथ जोड़कर विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसे दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, जातकों के लिए जो तीन दिन हैं उन्नति दिलाने वाले रहेंगे। जीवन साथी के कहने में आकर कोई भी बड़ा निवेश आप कर सकते हैं। आपको अपनी आय बढ़ाने से आपका मन प्रसन्न होगा, लेकिन आपको व्यर्थ के व्यय करने से भी बचना होगा, यानी कि फिजूल खर्ची से भी इन तीन दिनों में सावधान रहना होगा, बच कर रहना होगा। मित्रों से कोई वाद विवाद होता हुआ भी इन तीन दिनों में दिखाई दे रहा है, इसलिए आप बातचीत करते समय बहुत ही सावधानी बरतें। कुछ भी बोलने से पहले दस बार सोच के बोलिएगा, वरना परेशानी आपको होगी, समस्याएं बढ़ सकती हैं। आगे बढ़ते हैं। ये जो तीन दिन है सकारात्मक परिणाम कई जगहों पे देंगे, परंतु आपको ज़्यादा परिश्रम करना पड़ेगा आम दिनों की तुलना में। आपके अंदर भाई बंधुत्व की भावना जो है अंदर बढ़ेगी और सामाजिक क्षेत्रों में कार्यरत लोगों के लिए ये जो तीन दिन है उत्तम रहने वाले हैं। साथ ही साथ जन कल्याण के कामों से जुड़े लोगों को अच्छा लाभ मिलेगा, अच्छा नाम कमा पाएंगे। आज जो है इन तीन दिनों में किसी मामले में साहस से काम अगर आप लेते हैं तो अवश्य आपको लाभ होगा। ये तीन दिन जातकों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। कई मामलों में, आर्थिक मामलों में देखें तो थोड़ा अच्छा नहीं है, नुकसान होगा, परंतु बाकी क्षेत्रों में देखें तो ये जो तीन दिन है बहुत ही अच्छे साबित होंगे आपके लिए, अच्छे लाभ देकर जाएंगे। किसी से वाद विवाद हो सकता है, इसलिए कुछ भी किसी को बोलने से पहले थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा। आंख बंद करके किसी पे विश्वास इन तीन दिनों में आपको नहीं करना है, अन्यथा आपको सिर्फ और सिर्फ नुकसान होगा। कोई भी महत्वपूर्ण काम हो वो खुद से करे, किसी के किसी दूसरे के पे आश्रित ना रहें कि वो हमारा काम कर देगा। अगर ऐसा आप करेंगे, दूसरे पे आश्रित रहेंगे तो आपका बनता काम बिगड़ सकता है, इसलिए कुछ भी करने से पहले दस बार सोच लीजिएगा। ये तीन दिन मान सम्मान में वृद्धि लेकर आ रहा है, किसी बड़े लक्ष्य की ओर आप आगे बढ़ेंगे। ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, ससुराल पक्ष से धन लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है।
आपकी जो है रचनात्मक कामों के प्रति रुचि बढ़ सकती है। आपकी सुख और सुविधाओं में वृद्धि होने से आपका मन जो है प्रसन्न रहेगा। विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा के मार्ग जो है प्रशस्त होंगे। ये तीन दिन जातकों के लिए किसी निवेश को जल्दबाजी में करने से बचना चाहिए। अगर जल्दबाजी में निवेश करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही होगा, फ़ायदा नहीं होगा। आपको परिजनों का पूरा सहयोग और साथ मिलेगा, लेकिन आप अपने डेली रूटीन को बनाए रखें और अपने करीबियों से बातचीत करते रहें। पर किसी पे भी विश्वास आंख बंद के मत करें। आंख बंद करके अगर विश्वास करिएगा तो नुकसान होगा। विश्वास कोई कुछ बोलता है तो उसमें सावधानी ज़रूर बरतिएगा, तभी आप उनका भरोसा जीतने में कामयाब रहेंगे। यदि आपके कुछ खर्चे बढ़ें तो उसमें आपको कटौती करनी होगी। अगर अभी कटौती नहीं करिएगा तो आने वाले समय में आपकी आर्थिक स्थिति जो है इस पर असर पड़ेगा, आर्थिक स्थिति बिगड़ जाएगी। ये तीन दिन मिश्रित रूप से कई जगहों पे फलदायक रहने वाले हैं। अपने कामकाज के लक्ष्य पर पूरा फोकस बनाए रखना है आपको। परिवार में किसी सदस्य को नई नौकरी मिलने से जो है परिवार का माहौल इन तीन दिनों में खुशनुमा रहेगा, अच्छा रहेगा, बढ़िया रहेगा। आपको किसी समझौते को बहुत ही सावधानी से करना होगा। अगर कोई डीलिंग करने जा रहे हैं, कोई डील कर रहे हैं किसी से, कोई समझौता कर रहे हैं तो सावधानी से करें तो बेहतर रहेगा आपके लिए। कोई महत्वपूर्ण निर्णय जो है इन तीन दिनों में बड़े सदस्यों की मदद से लेंगे तो बढ़िया रहेगा, आपके लिए बेहतर रहेगा। ये तीन दिन जो है धार्मिक गतिविधियों से जुड़कर नाम कमाने के लिए बढ़िया है। कार्य क्षेत्र में आपको आपकी योग्यता के अनुसार काम मिलने से आपका मन जो है प्रसन्न रहेगा। धार्मिक कामों भी जो है धार्मिक कामों में भी आप पूरी रुचि दिखाएंगे, पूरी मन से उसमें लगे रहेंगे। परिवार संबंधित आपकी जिम्मेदारियां बखूबी आप निभाएंगे, पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभाने में कामयाब रहेंगे आप, जिससे परिवार के सदस्यों से आपको प्रसन्नता मिलेगी, साथ मिलेगा उनका। ये तीन दिन जो है भाग्य के दृष्टिकोण से अच्छा रहने वाला है। आपको जो है किसी मांगलिक उत्सव में सम्मिलित होने का मौका भी मिलेगा। बड़ों के सहयोग से आपकी कोई पारिवारिक समस्या समाप्त हो सकती है। ये तीन दिन जो है लोगों के साथ स्नेह का भाव आप रखेंगे। किसी धन संबंधित मामले में जो है किसी पर आंख मूंद कर भरोसा ना करें, नहीं तो वह आपको धोखा दे सकता है। इसलिए इसको लेके से थोड़ा सा सावधान रहिएगा तो बेहतर रहेगा। ये तीन दिन जातकों के लिए कई मामलों में सामान्य रहेंगे। आप किसी भी वाद विवाद की स्थिति में वाद विवाद में ना पड़ें और अपने काम में निरंतर आगे बढ़ें। आपको इन तीन दिनों में खान पान की ओर भी विशेष ध्यान देना होगा, नहीं तो स्वास्थ्य, नहीं तो आपके कोई पेट संबंधित परेशानियां हो सकती हैं। ये तीन दिन किसी काम को सूझबूझ दिखाकर करें, नहीं तो वह गलत हो सकता है, काम गड़बड़ हो सकता है। ये जो तीन दिन है जातकों के लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाले हैं। कई जगहों पे अच्छे लाभ भी दिलाएंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी और किसी संपत्ति की खरीदारी करने के भी ये तीन दिनों में योजना आप बना सकते हैं, प्लानिंग कर सकते हैं।
आपकी अपने कुछ पुराने मित्रों से मुलाकात भी होती हुई दिखाई दे रही है। आप सबको जो है साथ लेकर चलने की पूरी कोशिश करेंगे और आप जो है साझेदारी में किसी काम की शुरुआत भी कर सकते हैं, यानी कि पार्टनरशिप में आप किसी काम को करने का प्रयास भी करते हुए इन तीन दिनों में दिखाई देंगे। ये तीन दिन किसी जोखिम भरे काम को करने से बचने के लिए बढ़िया रहेगा। बच के रहिए, कोई भी जोखिम भरा काम ना करिए। कार्यक्षेत्र में अपनी मेहनत पर जो है पूरा भरोसा रखिए, तभी आपको लाभ मिलेगा, जिसका आपको आगे चल के भी लाभ मिलेगा। लेकिन आपको कुछ ठगी लोगों से सावधान रहना होगा, नहीं तो आपके साथ कोई छल कर सकते हैं। स्वास्थ्य में चल रही किसी समस्या से आप नज़रअंदाज ना करें। कोई भी समस्या अगर चल रही है स्वास्थ्य से संबंधित तो उसे इग्नोर ना करें, नज़रअंदाज ना करें, अन्यथा अगर ऐसा करेंगे तो परेशानी आपको उठानी पड़ेगी। ये तीन दिन धन संबंधित मामलों में सावधानी बरतने के लिए रहेगा, यानी कि धन संबंधित मामलों में अगर सावधानी नहीं बरतिएगा तो आपको सिर्फ और सिर्फ नुकसान ही होगा। इसलिए जितना हो सके धन से संबंधित जो भी मामले हैं सावधानी उसमें दिखाइए, सावधानी बरतिए। आपको बड़ों की बात सुनने में समझदारी होगी, तभी आप किसी काम को आगे बढ़ा सकेंगे। पारिवारिक कामों में आप पूरी रुचि से मन लगा के काम करेंगे तो बढ़िया रहेगा, नहीं तो सदस्यों से आपकी नाराज़गी हो सकती है, वाद विवाद होता हुआ दिखाई दे रहा है। मित्रों के साथ आप कहीं घूमने जा सकते हैं। घूमने अगर जा रहे हैं तो बजट का विशेष ख्याल रखें, अन्यथा परेशानी आपको उठानी पड़ेगी इसको लेकर भी। तो थोड़ा सावधान रहेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। दोस्तों, इन तीन दिनों में जो है बेकार की बात पर बहस करके आपकी जो ऊर्जा ज़ाया नहीं करनी है, यानी कि किसी भी चीज़ पे, बेकार की चीज़ों पे डिबेट किसी से भी नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ इसकी, इसमें आपकी जो है आपकी ऊर्जा बर्बाद होगी और कुछ नहीं। याद रखें कि वाद विवाद से कुछ भी हासिल नहीं होता, लेकिन खोता ज़रूर है। इसलिए जितना हो सके वाद विवाद से दूर रहिएगा। ये तीन दिन आपको कई स्रोतों से आर्थिक लाभ भी होगा। अगर आप अपनी घरेलू जिम्मेदारियों को अनदेखा करेंगे तो कुछ ऐसे लोग नाराज़ हो सकते हैं जो आपके साथ रहते हैं, इसलिए इसका ख्याल रखें। ये तीन दिन अपने प्रिय से दूर होने का दुख आपको सोने नहीं देगा चैन से। ये तीन दिन मिलकर काम करिए, टीम वर्क में काम अगर करेंगे तो अवश्य आपको लाभ मिलेगा। परेशानी से भी आपको छुटकारा मिलेगा। कामकाज में या तो मन कम लगेगा या रुकावटें आएंगी, परंतु कोशिश करें कि मन लगाए, जितना हो सके अपने ध्यान को फोकस करके रखें, एक जगह पे केंद्रित करके रखें, तभी जाके आप सफल हो पाइएगा। लेन देन में सावधानी बरतिएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। इस राशि के जो कुछ लोग हैं अपनी मेहनत और नतीजे से इन तीन दिनों में असंतुष्ट रह सकते हैं, यानी कि वो जो कर रहे हैं उनके मन में एक प्रश्न चलता रहेगा, क्या हम कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, क्या होगा। और जो रिज़ल्ट आएगा, जो अभी कर रहे हैं उसका जो भी रिज़ल्ट इन तीन दिनों में उनको देखने को मिलेगा, उससे खुश नहीं रहेंगे, असंतुष्ट रहेंगे। परंतु परिस्थितियां बदलती रहती हैं, समय एक जैसा हमेशा नहीं रहता है, समय का पहिया घूमता रहता है। इसलिए आज अगर सही नहीं चल रहा है तो कल ज़रूर अच्छा होगा। परेशान आपको होने की ज़रूरत नहीं है, भोलेनाथ की कृपा से सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों यही था आने वाले आपका तीन दिन कैसा रहेगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। ये तीन दिन आपके लिए मंगलमय रहें, शुभ साबित हो, अच्छे साबित हो, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, बम बम भोले।